यूट्यूबर Sachin Manisha और Neha Ashish Tiwari, इनके बीच में जो ये वायरल वीडियो की कंट्रोवर्सी चल रही है, इसके बारे में आज नेहा जी ने अपने व्लॉग में बात करी है। वैसे तो Neha Ashish Tiwari किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं बोलती, उनका नाम आता भी है फिर भी वो चुप रहती है, क्योंकि वो हमेशा से कहती आई हैं कि मैं फैमिली कंटेंट बनाती हूँ, मैं किसी भी कंट्रोवर्सी में पढ़ के उससे व्यूज़ नहीं कमाना चाहती। लेकिन Neha Ashish Tiwari के हाल ही में आए व्लॉग में उन्होंने कहा कि अब पानी सर से ऊपर हो गया है और मैं अगर अब चुप रही तो ये गलत होगा। जिस तरीके से Sachin Manisha ने उस इंसान का नाम नहीं बताया जो ये सब करवा रहा है, जिसने वीडियो वायरल कराई और सचिन नेहा के इतने पवित्र रिश्ते को बदनाम करने की कोशिश करी, उसी तरीके से Neha Ashish Tiwari ने भी नाम तो किसी क्रिएटर का नहीं लिया, लेकिन उनकी बातों से और Sachin Raj की बातों से ये तो साफ-साफ पता चल रहा था कि वो किस क्रिएटर के बारे में बातें कर रहे हैं। नेहा ने यहाँ खुलकर कहा कि उनका लोगों ने बहुत ज़्यादा यूज़ किया है कंटेंट के लिए। नेहा कहती है, जब मुझे ये लगने लगा कि मेरा तो यहाँ यूज़ हो रहा है, मेरे को बेचारी बनाया जा रहा है और मेरे नाम से व्यूज़ कमाए जा रहे हैं, तो मैं पीछे हटने लगी और इसके बाद से मैं लोगों की नज़रों में बुरी हो गई। नेहा ने साफ-साफ शब्दों में बोला है कि मुझे माइग्रेन की दिक्कत है और अगर कल मुझे कुछ होता है तो इसके ज़िम्मेदार रिएक्शन चैनल्स होंगे, जो लोग मेरे लिए नेगेटिव वीडियोस बना रहे हैं और गलत-गलत बोल रहे हैं, और वो इंसान भी होगा जिसने मेरे फ़ोन से वीडियो लेकर वो वीडियो वायरल करी। नेहा और नेहा के भाई ने ये बोला है, अभी हम पूरी बात नहीं बता रहे, लेकिन इसके बाद अगर मेरे नाम को बदनाम करने की कोशिश करी गई और मेरा नाम अगर Sachin Manisha के साथ जोड़ा गया गलत तरीके से, तो मैं लीगल एक्शन लूँगी और साथ में शुरुआत से लेकर आखिर तक सब कुछ बताऊंगी कि कौन कैसा है, किसने क्या-क्या किया। नेहा ने ये भी बोला कि सचिन भाई मेरे भाई हैं और मनीषा को मैं बच्चे की तरह मानती हूँ और वो हमेशा मेरे लिए वैसे ही रहेंगे। नेहा जी ने साथ में ये भी बताया कि उनको उस वायरल वीडियो के लिए बार-बार धमकी भी दी जा रही थी और ये तक कहा गया कि अगर ये वीडियो वायरल हो गई तो नेहा तो सुसाइड कर लेगी। नेहा जी यहाँ पर इसी वीडियो की बात कर रही है जिस वीडियो को कल Sachin Manisha ने अपने चैनल में दिखाई थी, जिसमें Neha Ashish Tiwari किसी बात से नाराज़ होकर मनीषा से गुस्से में बात कर रही थी।
इसके पीछे क्या कारण था वो भी सचिन ने अपनी वीडियो में बताया है। तो अगर अब किसी ने भी Neha Ashish Tiwari को पोक करने की कोशिश करी और बेवजह बदनाम करने की कोशिश करी तो अब कोई नहीं बचेगा, क्योंकि नेहा ने डिसीजन ले लिया है कि वो अब किसी को नहीं बख्शने वाली और चुप नहीं रहेगी। वैसे हम लोगों को तो पता है कि Neha Ashish Tiwari और Sachin Raj किसके बारे में अपनी वीडियो में बात कर रहे हैं, कौन है इन सब के पीछे। लेकिन आप लोग कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को कौन लग रहा है इन सब के पीछे। धन्यवाद।